नमस्कार, मैं पीसी जोशी न्यूरोथेरेपिस्ट और आज हमारे साथ हैं doctor
Prabha Bisht.
Prabha Bisht ji हैं और ये आ, हल्द्वानी से आई हैं। इनका अपना खुद का क्लिनिक चलता है और इनको कुछ दिक्कतें थी, ख़ास तौर पे back pain था इनको, और इन्होंने आज हमारे पास सिर्फ तीन सेटिंग ली है, आज चौथी सेटिंग लेंगे। बीच में इनको कहीं जाना है तो उसके बाद फिर जो भी बैलेंस रहेगा उसमें देख लेंगे। तो इन्होंने अभी तक न्यूरोथेरेपी से क्या समझा और इन तीन दिनों की सिटिंग में इनको क्या फ़र्क आया, क्या फ़र्क नहीं आया, कैसा महसूस करती हैं अभी, तो उसके बारे में ये बताएंगे। और साथ में यही बताएंगे कि जो लोग यहाँ वहाँ भटक भी रहे हैं और उनको दर्द है और वो एलोपैथी की, की दवाइयाँ खा रहे हैं, सबके अपने अपने फीडबैक होते हैं। तो इन्होंने क्या समझा, ये खुद डॉक्टर हैं तो ये खुद समझेंगी इस बात को, इन्होंने क्या समझा न्यूरोथेरेपी से और उनको क्या फ़ायदा है।
Hello, actually I am a dentist, तो uh, ये मैं होल्ड कर लेती हूँ। डेंटिस्ट की जॉब एक्चुअली इतनी ज़्यादा हेक्टिक हेक्टिक नहीं बोलेंगे, थोड़ी सी फॉरवर्ड बेंडिंग एंड जो हम लोगों का काम रहता है उसमें काफ़ी हम लोगों को झुक के और ओरल कैविटी को देखने के लिए थोड़ा सा बॉडी पोस्चर हम लोगों का थोड़ा सा बेंडिंग एंड ऑल, ये सारी चीज़ें होने की वजह से बैक पे काफ़ी स्ट्रेन रहता है। तो uh, मैं जब भी मैं पेशेंट करती थी उसके बाद इवनिंग में मुझे बहुत अपना बैक एकदम टाइट और थोड़ा सा पेनफुल और इतना ज़्यादा, कभी-कभी तो इतना ज़्यादा पेनफुल लगता था कि बहुत हार्ड हो जाता था आपको नॉर्मल वॉक करना एंड सारी चीज़ें। तो धीरे-धीरे प्रॉब्लम जो है मेरा वो बढ़ रहा था। Then uh, मेरे हस्बैंड जो हैं वो uh, ये डॉक्टर जोशी से सिटिंग्स ले रहे थे फॉर his back pain. तो उन्होंने ही मुझे सजेस्ट किया कि क्यों ना आप भी एक बार चलें और ख़ुद एक्सपीरियंस करें चीज़ें कि आपको कितना रिलीफ है एंड ऑल। वो तो जब आप खुद ट्रीटमेंट लेंगे तो तब आप बेटर डिसाइड कर सकते हैं। तो तब मैंने डिसाइड किया कि क्यों ना कुछ सिटिंग्स मैं लूँ और तब उस चीज़ को देखूँ कि बॉडी में क्या चेंजेस आते हैं, क्योंकि जो न्यूरोथेरेपी जो ब्रांच है दैट इज़ कम्प्लीटली ये what I should say, हाँ, different from allopathy and other branches ना।
थोड़ी सी अलग है और क्योंकि
उसमें आपको it completely मतलब आपको मेडिसिन नहीं लेना है, टोटली पेन, टोटली टोटली ये वो आप बोलेंगे कि medicine less and drug less and any complication less.
मेडिसिन लेस थेरेपी है, drugless therapy.
So डिफरेंट ब्रांच है and I would suggest each and every person जो भी इस चीज़ से सफ़र कर रहे हैं वो डेफिनेटली सर के पास आएँ और अपना ट्रीटमेंट कराएं। Because मैं uh, तीन दिन का ट्रीटमेंट अभी मुझे uh, अभी मैंने हाँ तीन सिटिंग्स मैंने ली हैं, आज मेरी फोर्थ सिटिंग है, बट तीन सिटिंग में I am just I can just say कि मेरा fifty percent pain is almost gone और अभी जो रह गया है फिफ्टी और sixty percent I can say इतना रिलीफ है मुझे। और जैसे मुझे uh, पहले बेंडिंग में, इनफैक्ट सिटिंग में और बाकी भी मूवमेंट्स में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स रहती थी, तो वो काफ़ी हद तक रिलीव्ड है। एंड आगे भी मैं जब तक मेरा ये प्रॉब्लम कम्प्लीटली सॉल्व नहीं हो जाता, मैं सर से काफ़ी सिटिंग्स लूँगी जितनी भी सर मुझे एडवाइस करेंगे। और काफ़ी मुझे ये ब्रांच मुझे काफ़ी बहुत अच्छी लगी और बहुत ही डिफरेंट ब्रांच है। और इसमें आपको कोई मेडिसिन नहीं लेना है, प्लस कोई अलग से प्रिकॉशन या फिर कुछ भी ऐसा नहीं लेना है, कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं लेना है,
कोई इंस्ट्रूमेंट, कोई हमने कोई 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 मशीन लगाई है मैंने हमने आपको अभी तक, कोई लेज़र वगैरह कुछ किया है हमने?
नहीं, कोई भी मशीन, नो नथिंग, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं है। इसीलिए ये किसी इसमें इस थेरेपी में, इस ट्रीटमेंट में कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है। इसीलिए मैं सबको यही सजेस्ट करूँगी, जो भी फील कर रहा है, जो भी स्ट्रगल कर रहा है अपने इस back pain से और ये बैक के इश्यूज़ से, जो भी बॉडी में कोई भी इन्फेक्ट उनको पेट का, लीवर का और इंटेस्टाइन का कुछ भी उनको ऐसा प्रॉब्लम है, तो एक बार ज़रूर सर से आके आप मिलें। सर आपको बेटर एडवाइस करेंगे, सजेस्ट करेंगे and definitely it will help you out. तो मैं तो यही बोलूँगी।
Thank you ma'am. Actual में uh, इनको जो भी पेन था वो करीब 50-60% जो भी इन्होंने फील किया है वो इनको रिलीफ है। और ऐसे जो लोग जो कि दांतों से परेशान हैं और उनको दांतों की समस्याएं हो गई हैं, वो इनका जो अपना क्लिनिक है वो कहाँ पे है अभी आपका?
uh, मेरा क्लिनिक शीश महल में है, uh, काठगोदाम में, रामलीला मैदान के जस्ट ऑपोजिट सामने, रुद्र डेंटल क्लिनिक नाम से।
रुद्र डेंटल क्लिनिक, जो कि इनका शीश महल के करीब कहीं सेंट थेरेसा के आसपास में इनका पड़ता है। तो वो जिनको कि दांतों की ज़्यादा समस्या है, आ, क्योंकि न्यूरोथेरेपी ज़्यादा दांतों को देखती नहीं है, क्योंकि अब चीज़ ख़राब हो जाएगी तो उसको डेंटिस्ट ही देखेगा, तो उसको दूसरा कोई देख नहीं सकता। तो बेहतर है कि जिनको दांतों की समस्या है वो इनके क्लिनिक में जा कर के अपना ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। और आ, उनको कुछ आप कंसेशन देंगे क्या वहाँ पे?
हाँ हाँ बिल्कुल दूंगी सर।
तो उनको कंसेशन भी मिलेगा। और आप एक चीप एंड बेस्ट जो आप कह सकते हैं इस चीज़ को कि आपको हल्द्वानी में, क्योंकि आजकल देखो डेंटिस्ट कहो चाहे आप कोई भी आप कहो, है बहुत, लेकिन क्या होता है कि एक आपका काम के प्रति लॉयल्टी होती है, आप उसको कैसे किस डेडिकेशन से करते हैं, तो वो चीज़ें होती हैं। तो ये भी उनमें से एक हैं। तो आपको किसी भी प्रकार की कान, जो भी आपके दांतों की समस्या है, कोई कैविटी हो, दांत सड़ गया हो, कीड़ा लग गया, लगने वाला हो, तो वो उस चीज़ के लिए आप इनसे संपर्क कर सकते हैं। मैं इनके क्लिनिक का एड्रेस अपने इस लिंक के नीचे में डाल दूंगा और आप वहां से इनका एड्रेस लेकर के आप जा सकते हैं और यहाँ का रेफरेंस भी दे सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।